जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आर विशाल और मैं अपने SSC GD के दोस्तों के लिए एक बड़ी इंपॉर्टेंट सूचना लेकर आया हूं कि क्या ITBP ने सही में वो गाइडलाइन तय कर दी जो एक Notice आई कि आप रिजल्ट जल्दी से जल्दी भेजो, तो क्या ITBP ने इस बार Notice गुस्से में भेज दी, मतलब कि गाइडलाइन दे दिया कि आपको इतने दिन के अंदर रिजल्ट बताना पड़ेगा। क्या हम लोगों का जो ट्विटर कैंपेन था, जो हम लोगों ने विरोध प्रदर्शन किया, जो हम लोगों ने ऑफिस तक कई बार हजारों कॉल के माध्यम से, मतलब हजारों कॉल, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, एसएससी ऑफिस तक हजारों कॉल के माध्यम से रिजल्ट के बारे में पता लगाने का प्रयास किया और जो इसके प्रभाव से लाख लाखों कॉल एसएससी ऑफिस तक गई, क्या आ, उसको लेकर के अब एक ये फिक्स हो गया कि रिजल्ट किस डेट पे आ जाएगा। तो देखिए एक Notice, अब इस Notice का जो मतलब हम तो आज ये छः तारीख को आपको बता रहे हैं कि छः तारीख की Notice है, इस पर डेट देखिए आपका छः तारीख छः जुलाई है और इस Notice के हिसाब से ये मतलब बात आई है कि ITBP ने एसएससी को 10 दिन की गाइडलाइन दे दी, मतलब कि टाइम बता दिया कि आपको 10 दिन के अंदर, मतलब ITBP ने ये कह दिया कि आपको फाइनली 10 दिन के भीतर रिजल्ट दे देना है। और अगर इसमें कोई टेक्निकलिटी आती है, कोई दिक्कत आती है, क्योंकि देखिए अभी तक तो सारा बिल फाड़ा जा रहा था नोडल एजेंसी पे कि भाई कैसे फिजिकल कराएंगे, इनको कोई मिल नहीं रहा है। तो और एक चीज़ और, अब मैं यहाँ पर एक आपके दिमाग के डाउट को भी और अपने दिमाग के डाउट को भी, क्योंकि आप जानते हैं कि मैं कभी भी अपने स्टूडेंट्स को डिसगाइज नहीं करता और भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि कभी भी मेरे द्वारा दी गई कोई सूचना रत्ती मात्र भी गलत ना निकल जाए, क्योंकि बच्चा जो जुड़ता है अपने टीचर से, किसी भी फैकल्टी से, अगर हम उसको सुनता तो उसका इमोशन अटैच होता है और जब भी किसी के इमोशन के साथ थोड़ा भी दिक्कत होती है तो उसका प्रायश्चित भगवान इंसान को ज़रूर देता है। तो दोस्तों इससे इस नो, मतलब कि इस वीडियो के माध्यम से व्यू बढ़ा करके, बिल्कुल कोई ऐसा मोटो नहीं है कि नहीं हमें इसके इसके माध्यम से कमाई करनी, बल्कि हमें अपने स्टूडेंट्स को कॉन्क्रीट 100% ऑथेंटिक नॉलेज देना है, सही न्यूज़ देनी है। तो अगर ये Notice फेक भी है, अगर मतलब अगर मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि ये Notice पाँच तारीख को चल रही है, आपने भी देखा होगा ये Notice Notice पाँच तारीख को आई जिस पर डेट छः तारीख मेंशन है और इस पर दस दिन की गाइडलाइन दी गई है। तो ईश्वर करें कि ये गाइडलाइन एकदम से फिक्स हो। वैसे जो अंदर की बात है, जो कमीशन के अंदर की बात है कि आपका रिजल्ट वाकई अब अगर कोई दिक्कत नहीं है, अब मतलब कोई टेक्निकल सब टेक्निकल बहुत बड़ी खामी नहीं हो गई, मतलब कोई बहुत बड़ा डिजास्टर नहीं हो गया, तो विद इन टेन डेज आपका रिजल्ट आने वाला है, इसमें कोई दो राय नहीं लगती। अब अब जल्द से जल्द आपका रिजल्ट आ जाएगा। फिजिकल आप जानते हैं कि C P C R P F के फिजिकल के कारण से एक एक वो भी बड़ा मुद्दा बना हुआ है अभी तक सीआरपीएफ का जो फिजिकल स्टार्ट होने वाला है। तो कुल मिला जुला करके मैंने अगर ये Notice आप तक पहुंची होगी तो ज़रूर आपके दिमाग में एक डाउट रहा होगा कि ये सही है या गलत है, इसको लेकर के क्या ऑथेंटिक सोर्स है। तो मैंने आपको बता दिया कि मुझे क्यों डाउट हो रहा है, पाँच तारीख को छः तारीख की Notice कैसे आ सकती है फिलहाल, लेकिन ऑफिशियल Notice लीक हो जाती है। अगर ये लीक है तब भी आपके लिए गुड न्यूज़ है। कुल मिला के दस दिन के अंदर आपका रिजल्ट आने वाला है। एक अपील मैं अपने स्टूडेंट से और भी करना चाहूँगा, क्योंकि आप जुलाई के महीने में बात करें, अगस्त में आपका 25 की 25 की SSC GD 25 का फॉर्म भर जा, भरा जाना स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आपका आप इस बार फिजिकल दे रहे हैं तो भी, और जो न्यू कमर्स हैं वो, और जो फिजिकल नहीं दे रहे हैं किसी कारण वो भी, अपनी तैयारी को एक भी दिन, एक भी दिन अभी आपके पास जाया करने वाला नहीं है, क्योंकि आप जानते हैं कि डिफेंस में परमानेंट मतलब कि आपके कांस्टेबल लेवल पे परमानेंट की सबसे बड़ी, सबसे ज़बरदस्त, सबसे बढ़िया सैलरी, सबसे मज़ेदार भर्ती अगर वर्तमान में कोई है, क्योंकि स्टेट पुलिस के बारे में पूरे भा-, पूरे भारत के स्टेट पुलिस के बारे में आपको पता है, हर स्टेट की अपनी वही कंडीशन चल रही है। तो ये एकमात्र ऐसी पोस्ट है जहाँ पे आप अपने सपने को साकार कर सकते हैं, अपने परिवार को एक जा-, एक वर्दी वाला बंदा दे सकते हैं। तो अपनी तैयारी को एक भी दिन, एक भी दिन जाया नहीं कर सकते। उसके लिए MKC आपके लिए ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों ही माध्यम से continue, offline, online and YouTube तीनों माध्यम से, ऑनलाइन मतलब हमारे ऐप पर, ऑफलाइन यहाँ पे क्लासरूम में, और यूट्यूब पे फ्री क्लासेस लेकर के मैं और मुरी-, मेरी पूरी टीम कंटिन्यू अपने स्टूडेंट्स के बीच में बनी हुई है। तो आप हमसे किसी भी प्रकार से जुड़ करके अपने सपनों को, सपने को साकार कर सकते हैं। जय हिंद दोस्तों।